जय हिंद साथियों, 15 अक्टूबर का Daily Current Affairs का सबसे पहला प्रश्न आप सभी के सामने रहा। अब्दुल लतीफ राशिद हाल ही में किस देश के राष्ट्रपति बने हैं? Abdul Latif Rashid has become the president of which country? Very very important question. तो दोस्तों हाल ही में ये इराक के राष्ट्रपति बने हैं। Very very important question. तो इराक के राष्ट्रपति बदल गए हैं, अब इनका नाम है अब्दुल लतीफ राशिद। दोस्तों इराक की संसद ने कुर्द राजनेता अब्दुल लतीफ राशिद को देश का नया प्रेसिडेंट चुना है। दोस्तों यहाँ पे लिखा हुआ इराक की संसद, तो इराक की संसद का नाम है नेशनल असेंबली। आप याद रखिएगा क्या नाम है, नेशनल असेंबली इराक की संसद का नाम है, इंपॉर्टेंट है। दोस्तों अब्दुल लतीफ राशिद ने किनके स्थान पर या किनके स्थान पर राष्ट्रपति बने हैं, तो इनका नाम है बरहम सालेह। क्या नाम है? बरहम सालेह। अब्दुल लतीफ राशिद यदि आपसे पूछा जाए इराक के किस नंबर के राष्ट्रपति हैं, तो ये नाइन्थ नंबर के प्रेसिडेंट बने हैं। अब आइए देखते हैं कि इराक कहां पर है। तो इराक एशिया कॉन्टिनेंट में आता है, ये आपको यहां पर देखने को इराक मिलेगा। इराक की कैपिटल बगदाद है, इराक की कैपिटल बगदाद है। इराक के पड़ोसी देशों को देख लेते हैं तो इराक के ऊपर आता है टर्की, इराक टर्की से घिरा हुआ है। इधर देखिए आप, इराक की इधर ईरान है, यहां पर देखिए ये कुवैत है, नीचे कुवैत है, और यहां पर फारस की खाड़ी है। कौन सी खाड़ी है? फारस की खाड़ी यहां पर आपको देखने को मिलेगी। यहां पर सीरिया है, इसके वेस्ट में सीरिया है, और इधर देखिए जॉर्डन है। कौन सा कंट्री है? जॉर्डन है। और इराक के साउथ में सऊदी अरेबिया है। इन सभी पॉइंट को आप याद रखिएगा, एग्जाम की दृष्टि से इंपॉर्टेंट है और ज्योग्राफी में आपसे लोकेट करने को पूछ सकता है। दोस्तों आप पढ़ रहे हैं 15 अक्टूबर 2022 के इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स और मैं हूं RajaGupta, आपको Daily Current Affairs पढ़ाता हूं। इस क्लास की बहुत विशेष बात है, यूट्यूब में कहीं नहीं होता daily current affairs plus daily test, और मात्र 25 से 30 मिनट में आपका पूरा करंट अफेयर्स विथ एनालिसिस कराता हूं। दोस्तों आइए देखते हैं आज का सबसे पहला मोटिवेशन थॉट। जिंदगी में सफलता पाने के लिए थोड़ा तो रिस्क उठाना पड़ता है। सीढ़ियां चढ़ते समय ऊपर जाने के लिए नीचे की सीढ़ी से पैर हटाना पड़ता है। समझ गए होंगे आप। क्वेश्चन नंबर टू आप सभी के सामने, अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस 2022 कब मनाया गया? When is international e waste day 2022 observe? तो अंतर्राष्ट्रीय ई कचरा दिवस 14 अक्टूबर को मनाया गया।
दोस्तों कल मैंने आपको 13 अक्टूबर को एक इंपॉर्टेंट दिवस बताया था, वर्ल्ड साइट डे, विश्व दृष्टि दिवस मैंने आपको कल बताया था। 12 अक्टूबर को मनाया जाता है world arthritis day, world arthritis day मनाया जाता है। 11 अक्टूबर को मनाया जाता है international girl child day, international girl child day मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट है ये सारे दिवस, आप याद रखना। दोस्तों अब आइए देखते हैं ई कचरा दिवस से मतलब क्या है। दोस्तों ई वेस्ट या ई कचरा, इसको हम इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट बोलते हैं, जो कि कंप्यूटर से आता है, मॉनिटर से आता है, आपके फोन से आता है, आपकी सीडी से आता है, आपके प्रिंटर से आता है। ये हमारे पर्यावरण को नुकसान पहुंचा रहे हैं। इसे हम कहते हैं ई वेस्ट, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट, जिसे हमें धीरे-धीरे खत्म करना है। ठीक है दोस्तों, तो दुनिया भर में ई कचरे का सही मैनेजमेंट किया जाए, उसको बढ़ावा देने के लिए यह दिवस मनाया जाता है। पिछले 5 साल में एक रिपोर्ट है दोस्तों कि यूनाइटेड नेशन जो है बताता है कि ई कचरा का बहुत ज्यादा वृद्धि हुआ है, 21% का इंक्रीमेंट हुआ है। क्वेश्चन नंबर 3 आप सभी के सामने। हाल ही में पांचवा दक्षिण एशियाई भूविज्ञान सम्मेलन कहां पर आयोजित किया गया जा रहा है? तो पांचवा साउथ एशियन जियोलॉजी कॉन्फ्रेंस कहां पर हो रहा है? जयपुर में हो रहा है। कहां पर हो रहा है? जयपुर में इसका आयोजन किया जा रहा है। 14 से 16 अक्टूबर के बीच में होगा। ठीक है दोस्तों, इसका विषय क्या है? Fossil fuels, decarbonisation and changing energy dynamics. तो दोस्तों इसमें हमारा मकसद है, हमारा विषय है कि जो कार्बन का यूज है उसे धीरे-धीरे कम करना, कार्बन मुक्त होना और अपनी जो एनर्जी का पैटर्न है उसे बदलना। जो हमारी कन्वेंशनल सोर्स ऑफ एनर्जी जैसे कोयला है, पेट्रोल है, उसके स्थान पर कैसी एनर्जी का इस्तेमाल करना जो कि नॉन कन्वेंशनल है, सोलर एनर्जी है, विंड एनर्जी है। तो दोस्तों इसका उद्देश्य है प्राकृतिक गैस और तेल के बेहतर उत्पादन पर नवीनतम शोध को साझा करना, यानी हम नए तरीके से प्राकृतिक गैस और तेल को और कितना अच्छा बेहतर बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो प्राकृतिक गैस है ये कई गैसों का मिश्रण कहलाता है। इसमें कितना मीथेन होता है? इसमें मेनली मीथेन होता है, 0 टू 20% तक अन्य इसमें हाइड्रोकार्बन मिले होते हैं। प्राकृतिक गैस जो है ईंधन का एक इंपॉर्टेंट सोर्स है। यहाँ पे लिखा हुआ है एलपीजी, जो रसोई गैस है जो आप यूज करते हैं, इसका फुल फॉर्म है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस। और ये किसका मिला होता है? बीपी का बना होता है, यानी ब्यूटेन और प्रोपेन से मिलके बना होता है, ब्यूटेन प्लस प्रोपेन। दोस्तों भारत के पेट्रोलियम एवं प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है आपसे पूछा जाए तो इनका नाम है हरदीप पुरी। क्या नाम है इनका? हरदीप पुरी।
चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट सम्मेलन को डिस्कस करेंगे। तो प्रमुख शिखर सम्मेलन, इसको शिखर सम्मेलन कहां पर हुआ है? उज्बेकिस्तान में हुआ है। कहां पर हुआ है? उज्बेकिस्तान में हुआ है। ब्रिक्स शिखर सम्मेलन चाइना में हुआ है। कहां पर हुआ है? चाइना में। बिम्स्टेक सम्मेलन ये श्रीलंका में हुआ है। कहां पर हुआ है? श्रीलंका में हुआ है। जी सेवन, देखो जी लगा हुआ है तो जी शिखर सम्मेलन जर्मनी में हुआ है। कहां पर हुआ है? जर्मनी में। कॉप ट्वेंटी सिक्स हुआ है ग्लासगो स्कॉटलैंड में, ग्लासगो स्कॉटलैंड में हुआ है। दोस्तों यहां पर नाटो लिखा है, नाटो स्पेन मैड्रिड में हुआ है। कहां पर हुआ है? मैड्रिड में। ये सारे इंपॉर्टेंट सम्मेलन आप याद रखना, एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर, हाल ही में परम कामरूप सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन राष्ट्रपति ने कहां पर किया है? तो परम कामरूप सुपर कंप्यूटर का उद्घाटन राष्ट्रपति जी के द्वारा आईआईटी गुवाहाटी में किया गया है। दोस्तों तेरह अक्टूबर को इसका उद्घाटन किया गया है। राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी अभी हाल ही में भारत की पंद्रह नंबर की राष्ट्रपति बनी, प्रेसिडेंट बनी है। दोस्तों ये जो स्थापना किया गया है परम कामरूप सुपर कंप्यूटर, एक मिशन लॉन्च हुआ था राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन, जिसके तहत भारत में ज़्यादा से ज़्यादा अनुसंधान क्षमताओं को बढ़ाने के लिए सुपर कंप्यूटर के ज़्यादा से ज़्यादा उनका इन्वेंशन किया जाए, नए नए सुपर कंप्यूटर बनाया जाए, इसका लक्ष्य है। तो राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटिंग मिशन कब स्टार्ट हुआ है? ये 2015 में स्टार्ट हुआ है। कब स्टार्ट हुआ है? 2015 में, याद रखना। दोस्तों next question, Google Play Points programme को किसने शुरू किया है? Who has started the Google Play Points? तो गूगल प्ले पॉइंट्स को गूगल ने स्टार्ट किया है। किसने स्टार्ट किया है? गूगल ने स्टार्ट किया है। दोस्तों इसके तहत अगर आप कुछ भी खरीदते हो प्ले स्टोर से तो आपको कुछ रिवार्ड्स मिलेंगे। जो भी यूजर है गूगल प्ले स्टोर से app, gaming, movies, e book कुछ भी खरीदेगा तो उसका उसको रिवार्ड मिलेगा, उसको उसके पॉइंट्स मिलेंगे, जिसका यूज जो है गूगल प्ले क्रेडिट के जरिए इस्तेमाल किया जा सकता है। गूगल की बात आ रही, गूगल की स्थापना कब हुई है? 1998 में गूगल की स्थापना हुई है, ठीक है, याद रखना। प्रेजेंट में इसके सीईओ कौन है? कौन है बताइए? सुंदर पिचाई है। क्या नाम है इनका? सुंदर पिचाई, भारतीय मूल के सुंदर पिचाई है। और माइक्रोसॉफ्ट के कौन है? सत्य नडेला है। क्या नाम है उनका? सत्य नडेला, ठीक है। और देखिए इसके संस्थापक लैरी पेज और सर्जे ब्रिन है। क्वेश्चन नंबर सिक्स, कानून मंत्रियों का सम्मेलन किस राज्य में हुआ है? In which state law minister conference held? तो दोस्तों कानून मंत्रियों का सम्मेलन कहां पर हुआ है? गुजरात राज्य में हुआ है।
कहां पर हुआ है? गुजरात राज्य में इसका सम्मेलन हुआ है। 14 से 16 अक्टूबर के बीच में हुआ है। कहां पर हुआ है? एकता नगर में हुआ है। ठीक है, एकता नगर जिला नर्मदा गुजरात में इसका आयोजन किया गया है। इसके तहत क्या किया जा रहा है? भारत की जो कानून की सिस्टम है, कानून की प्रणाली है, जो लॉ सिस्टम है, उससे रिलेटेड विषयों पर चर्चा कर, करना और जो नीति निर्माता देश के भविष्य के लिए एक रोड मैप डेवलप करना। देखिए, केंद्रीय कानून एवं न्याय मंत्री कौन है? इनका नाम है किरण रिजिजू। क्या नाम है? किरण रिजिजू, याद रखिएगा। पहले ये खेल मंत्री थे, अब ये लॉ मिनिस्टर बना दिए गए हैं। देखिए, सम्मेलन की बात आ रही तो कुछ इंपॉर्टेंट सम्मेलन हाल ही में हुए हैं। हाल ही में पर्यटन मंत्रियों का यानी टूरिस्ट, टूरिज्म मिनिस्टर्स का सम्मेलन हुआ है। कहां पर हुआ है? हिमाचल प्रदेश में हुआ है। राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन कहां पर हुआ है? केरला में हुआ है। कहां पर? केरला विधानसभा में हुआ है। याद रहेगा, इंपॉर्टेंट है। चलिए, आज की सबसे पहले नॉलेज फैक्ट्री में डिस्कस करेंगे अंतर्राष्ट्रीय संगठन और मुख्यालय, वो कब स्थापित हुए और कहां पर है। सबसे पहले यूएनओ की बात करेंगे तो यूएनओ का मुख्यालय कहां पर है? ये न्यूयॉर्क में है। कहां पर है? न्यूयॉर्क में है। ठीक है, विश्व बैंक और अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष, इन दोनों का मुख्यालय वॉशिंगटन डीसी में है। ठीक है, खाद्य एवं कृषि संगठन एफएओ का मुख्यालय रोम में है। कहां पर है? रोम इटली में है। ठीक है, यूरोपीय यूनियन, इसका मुख्यालय ब्रुसेल्स में है। कहां पर है? ब्रुसेल्स बेल्जियम में है। ठीक है, याद रहेगा। देखिए, डब्ल्यूटीओ का मुख्यालय वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जेनेवा में है, स्विट्जरलैंड में, जेनेवा स्विट्जरलैंड में। अंतर्राष्ट्रीय समुद्री संगठन, इसका मुख्यालय लंदन में है। कहां पर है? लंदन में है। यूनेस्को का मुख्यालय फ्रांस की कैपिटल पेरिस में है। याद रहेगा। ठीक है, सभी पॉइंट को आप नोट कर लीजिए, स्क्रीनशॉट ले लीजिए और सभी पॉइंट को लिख लीजिए। पीडीएफ भी आपको मिल जाएगी फ्री में, Crazy Gktrick application पर अब मिलेगी, रूट पे नहीं मिलेगी, Crazy Gktrick application मिलेगी। क्वेश्चन नंबर सेवन को देखते हैं। एल्परडोजा साइंटिफिक इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान क्या है? तो दोस्तों ये साइंटिस्ट की रैंकिंग है, यानी साइंटिस्ट कितना अच्छा कार्य कर रहे हैं, रिसर्च का काम कर रहे हैं, कैसा काम कर रहे हैं। तो ये भारत की रैंकिंग ट्वेंटी फर्स्ट है। एल्परडोजा साइंटिफिक इंडेक्स में जो भारत के साइंटिस्ट हैं 21वें स्थान पर हैं। दोस्तों 2023 में दुनिया के टॉप टू परसेंट में बावन भारतीय साइंटिस्ट हैं। 216 देशों की रैंकिंग इसमें शामिल है। भारत के 50,245 वैज्ञानिक इसमें शामिल किए गए हैं। हाई एनर्जी पार्टिकल फिजिक्स के क्षेत्र में काम करने वाले प्रोफेसर जेबी सिंह, जो कि पंजाब यूनिवर्सिटी के वैज्ञानिक हैं, वो इस लिस्ट में सबसे ऊपर हैं। दोस्तों इस रैंकिंग में सबसे ऊपर अमेरिका है, ठीक है, संयुक्त राज्य अमेरिका है, ठीक है। दोस्तों इसमें पचास हजार दो सौ पैंतालीस वैज्ञानिक हैं, ठीक है, ये भारत की तरफ से नहीं, टोटल की बात कर रहे हैं, हाँ। और यहाँ पे चार हजार नौ सौ पैंतीस वैज्ञानिक संयुक्त राज्य अमेरिका के हैं, जो कि सबसे टॉप में है। इस इंडेक्स में वैज्ञानिकों के किस प्रकार से उनका प्रदर्शन हो रहा है, कैसा वो साइंस लेकर आ रहे हैं, कैसी वो प्रोडक्टिविटी बढ़ा रहे हैं, इस आधार पर इसकी रैंकिंग जारी की जाती है। गिनी में भारत के अगले राजदूत के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो गिनी में अगले राजदूत बने हैं अवतार सिंह। क्या नाम है? अवतार लिया गिनी में, ठीक है, अवतार सिंह। विनय मोहन क्वात्रा, ये कौन है दोस्तों? ये विदेश मंत्रालय के कौन है? सचिव हैं, सेक्रेटरी हैं। ये कौन है? सेक्रेटरी हैं फॉरेन मिनिस्ट्री के, विदेश मंत्रालय के सचिव हैं विनय मोहन क्वात्रा। राजकुमार सिंह भारत के ऊर्जा मंत्री हैं, भारत के ऊर्जा मंत्री हैं, ठीक है दोस्तों। तो भारत सरकार ने किसे? अवतार सिंह को गिनी में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया है। वर्तमान में विदेश मंत्री में निदेशक हैं। दोस्तों यहाँ पे अपॉइंटमेंट की बात आई है, तो जितने भी इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट हाल ही में हुए हैं, आइए डिस्कस करते हैं। देश के अगले चीफ जस्टिस कौन होंगे? तो डी वाई चंद्रचूड़, क्या नाम है? डी वाई चंद्रचूड़, ठीक है, justice D Y Chandrachud. Anant Narayan Gopal Krishna SEBI में पूर्णकालिक सदस्य बने। सेबी के परमानेंट चेयरमैन कौन है? माधवी पुरी बूच, माधवी पुरी बूच, बूचू आप याद रखना, ठीक है। चलिए दोस्तों, जापान में भारत के अगले राजदूत कौन है? सीबी सीबी जॉर्ज, क्या नाम है इनका? सीबी जॉर्ज, याद रखना इंपॉर्टेंट है। गेल के अध्यक्ष बने हैं संदीप कुमार गुप्ता। कौन बने हैं? संदीप कुमार गुप्ता गेल के हाल ही में अध्यक्ष बने हैं। उपचुनाव आयुक्त कौन बने हैं? अजय भादु। क्या नाम है? अजय भादु। देखिए चुनाव आयोग के मेन अध्यक्ष कौन है? राजीव कुमार हैं, पच्चीसवें नंबर के, ठीक है। और अनूप जी, अनूप अनूप भी जो है एक अलग अन्य आयुक्त हैं, दो आयुक्त हैं, एक चीफ आयुक्त हैं। सीआरपीएफ के महानिदेशक कौन है? सुजाय लाल थाउसेन, सुजाय लाल थाउसेन, थाउसेन इंपॉर्टेंट है, अभी हाल ही में बने हैं।
आईटीबीपी के महानिदेशक बने हैं अनीश अनीश दयाल सिंह। अनीश दयाल सिंह आईटीबीपी के महानिदेशक बने हैं। आईटीबीपी की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई है। सीआरपीएफ की स्थापना 1939 में हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शस्त्र रामानुजन पुरस्कार 2022 किसने जीता है? Who has won the Sastra Ramanujan award? Yunqing Tang, इन्होंने जीता है। यूनकिंग टैंग ने जीता है शस्त्र रामानुजन पुरस्कार। दोस्तों ये चीनी मूल की हैं और कैलिफोर्निया विश्वविद्यालय बार्कले यूएसए में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं यून किंग टैंग। दोस्तों यह पुरस्कार जो है शस्त्र का पूरा फुल फॉर्म है Shanmugha art science technology and research के द्वारा स्थापित किया गया है। हर साल दिया जाता है, बत्तीस साल या उससे कम आयु के व्यक्तियों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने मैथ्स के क्षेत्र में बहुत अच्छा प्रदर्शन किया है। आज का आखिरी प्रश्न, 14 अक्टूबर 2022 को किस पनडुब्बी से बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया गया? तो प्यारे साथियों आईएनएस अरिहंत से सफल परीक्षण किया गया है बैलिस्टिक मिसाइल का, याद रहेगा। दोस्तों भारत की पनडुब्बी आईएनएस अरिहंत जो है 14 अक्टूबर 2022 को बैलिस्टिक मिसाइल का सफल प्रक्षेपण किया गया है। दोस्तों बंगाल की खाड़ी में ये लक्ष्य भेदने में सफल रहा, इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। करंट अफेयर्स की रसमलाई आप सभी के सामने आ गई है। अप्रैल 2022 के महत्वपूर्ण करंट अफेयर्स को मैं आपके लिए डिस्कस करूंगा। राष्ट्रीय सिविल सेवा दिवस कब मनाया गया? हर साल मनाया जाता है 21 अप्रैल को। शांति सेठी को किसका रक्षा सलाहकार नियुक्त किया गया है? कमला हैरिस का। कमला हैरिस कौन है? अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट हैं, भारतीय मूल की हैं कमला हैरिस, ठीक है। प्रेजेंट में अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन हैं। केंद्रीय मंत्री जी किशन रेड्डी ने हाल ही में किस पोर्टल की शुरुआत की है? तो दोस्तों इन्होंने उमंग पोर्टल की शुरुआत की है। जी किशन रेड्डी कौन है? भारत के कल्चरल मिनिस्टर हैं, भारत के संस्कृति मंत्रालय, यानी संस्कृति मंत्रालय किसके पास है? जी किशन रेड्डी के पास है। पंचायती राज दिवस मनाने के लिए किस राज्य को चुना गया है? जम्मू एंड कश्मीर, यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश करिए यूटी को। दोस्तों पंचायती राज दिवस हर साल 24 अप्रैल को मनाया जाता है। चलिए रिवीजन करते हैं और टी टेन सीरीज आ गई है। इराक की राजधानी क्या है? तो इराक की कैपिटल बगदाद है। जल्दी जल्दी आपको आंसर देना है। बताइए टोटल स्कोर आपका कितना आता है। एलपीजी में कौन सी गैसों का मिश्रण होता है? Hydrogen, nitrogen, butane, propane. तो प्यारे साथियों ब्यूटेन और प्रोपेन बीपी होता है, बीपी।
पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री कौन है? तो पेट्रोलियम और गैस मंत्री हरदीप पुरी। कौन है? हरदीप पुरी। अश्विनी वैष्णव रेलवे मिनिस्टर है, जयशंकर प्रसाद फॉरेन मिनिस्टर है, ज्योतिरादित्य सिंधिया सिविल एविएशन मिनिस्टर है। इसको शिखर सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? उज्बेकिस्तान में हुआ है। कॉप 26 का आयोजन कहाँ पर हुआ है? पढ़ाया अभी आपको, स्कॉटलैंड में हुआ है। कहाँ पर हुआ है? स्कॉटलैंड में हुआ है। दुनिया का सबसे तेज सुपर कंप्यूटर फ्रंटियर किस देश का है? तो सबसे तेज कंप्यूटर अमेरिका का है। गूगल की स्थापना किस वर्ष की गई? तो प्यारे साथियों, गूगल की स्थापना 1998 में की गई, लैरी पेज और ब्रिन ने की है। गूगल के प्रेजेंट में सीईओ कौन है? तो दोस्तों ये हैं सुंदर पिचाई। एलान मस्क कौन है? टेस्ला के मालिक हैं और स्पेसएक्स के मालिक हैं। सत्य नडेला माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं, माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ हैं। दोस्तों खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? रोम इटली में खाद्य एवं कृषि संगठन का मुख्यालय है। राष्ट्रीय महिला विधायक सम्मेलन 2022 का आयोजन कहाँ पर हुआ? तो प्यारे साथियों कहाँ पर हुआ है? केरल में हुआ है, ठीक है, केरल विधानसभा में हुआ है। 14 अक्टूबर के करंट अफेयर्स का रिवीजन मारते हैं। स्लेंडर लोरिस के लिए भारत का पहला अभ्यारण्य किस राज्य में स्थापित किया गया? कहां पर किया गया दोस्तों? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, तमिलनाडु में किया गया है। नेक्स्ट, सीआरआई रिपोर्ट 2022 में भारत 161 देशों में कौन से स्थान पर है? तो भारत जो है 123 प्लेस पर है। दिल्ली सरकार ने प्रेजेंट में चल रही परियोजनाओं पर नजर रखने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया है? तो प्यारे साथियों इसका नाम है मॉनिटरिंग, दिल्ली ई मॉनिटरिंग। विश्व दृष्टि दिवस कब मनाया जाता है? हर साल 13 अक्टूबर को। 36वें राष्ट्रीय खेल में सबसे अधिक पदक किसने जीते? सौराष्ट्र ने जीते हैं, दूसरे में महाराष्ट्र है। आंध्र प्रदेश के काकीनाडा क्षेत्र में, आप भी कमेंट बॉक्स पर उत्तर दीजिए, बहुत अच्छे से पढ़ना है। कौन सा अभ्यास हुआ? तो इसका नाम है प्रस्थान। कोल्पोस्कोप नाम का उपकरण कौन से, आ, किसने डेवलप किया है? तो एम्स नई दिल्ली ने सर्विकल कैंसर को ठीक करने के लिए, है ना, सर्विकल कैंसर को ठीक करने के लिए। कोल इंडिया ने किस राज्य में 1190 मेगावाट की सौर ऊर्जा परियोजना स्थापित करी है? तो दोस्तों ये राजस्थान में। आईएसएसएफ विश्व चैंपियनशिप शॉटगन में भारत कौन से स्थान पर था? पांचवें स्थान पर था, ठीक है। पीएम मोदी ने किस राज्य में दो जल विद्युत परियोजना की आधारशिला रखी? हिमाचल प्रदेश में। आज का सवाल है, संयुक्त राष्ट्र संघ का हेडक्वार्टर कहां पर है? कमेंट बॉक्स पे आप मुझे जल्दी से बता दीजिए। तो कैसा लगा आप सभी को सेशन? मात्र 25 से 30 मिनट में हमने आपके लिए तूफान ला दिया केवल 25 से 30 मिनट में। हमारा मकसद है कम समय में क्वालिटी करंट अफेयर्स आपको देना, आपके समय की कीमत है उसे बचा के चलना। तो चलिए फ्रेंड्स, Daily Current Affairs की पीडीएफ अब आपको टेलीग्राम पे मिलेगी। अब आपको वापस से हमारा जो पुराना एप्लीकेशन था Crazy Gktrick, वहां पर आपको मिलेगी। दोस्तों अभी देखिए साइंस का बैच चल रहा है Root application पर, अगर आप पढ़ना चाहते हैं तो आप पढ़ सकते हैं। I will help you, I will guide you, हम आपके साथ मिल के मेहनत करेंगे। साइंस का बैच मैं पढ़ा रहा हूँ, अभी लाइव पढ़ा रहा हूँ। दोस्तों फॉलो कर सकते हैं आप हमें Crazy Gktrick को हर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। मैं आपको आ, मतलब आपको हर जगह जहां देखेंगे आपको हर जगह हम आपको मिल जाएंगे। आप वहां पे फॉलो करें, सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और हमेशा हमेशा याद रखें, जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं। तो दोस्तों 25 मिनट में आप करंट अफेयर्स को पढ़ते हैं, 30 मिनट में इसमें टेस्ट भी होता है, कितनी सारी चीज़ें होती हैं। तो अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो ज़रूर आप अपने एक दोस्त को ज़रूर शेयर करें। चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर। जय हिंद, जय भारत।